लो मैं आ गया तो कैसे हो अपलोग आसा करता हूँ कि आप सब बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाल है जी हाँ मैंने आपको फिली वीडियो में लिंक दी थी और अपनी एया ये फाइल भी दी थी कि आप वहां से अपने थन केबल या अपलोड करके और अच्छे खासी अपनिंग कर सकते हो बट आज मैं उसी को step by step बताने वाला हूँ जैसे कि आप सभी का आप सभी ने पूछा थे कि भाई उसको step by step बताओ कैसे उसकी add unit id चेंज कर दी है पड़ता है ठीक है तो यह फाइल को मैंने जो आपको दी थी उसमें प्रॉब्लम हो रही थी कि ओपन नहीं हो रहा था ठीक है तो टेंशन वाली बात नहीं मैंने वह सारे बग्स हटा दी है अब मैंने यहां पर डिस्क्रिप्शन में आप मैंने आपको यह फाइल की लिंक रखे यहां से बिधा चेऽ कर लिए और जो पिछली वीडियो थी वहां से मैंने ब्रक चेंज कर दिया है महां से झालेकर रेगी क्योंकि मैंने ऑपको थी नघनार मुझी यूंधक कर यह थी कि मैंने लाई सूट किया था क्योंकि चीन चाट दिन से वीडियो इसलिए नहीं आ रही थी कि मैं दूसरे जगा गया था तो वहां से मैंने एक ब्लॉक सूट किया है तो आप से देखना और बताना कैसा लगा तो चलिए बिना समय को है वीडियो चुलू करते हैं तो हाई गाइस दिस इस कमल और यू वाचिंग आलवर्टेक चैनल तो अगर आपको इस वीडियो ज़रा सभी पसंद है तो प्लीज ये लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और अपने आप इस चैनल को सस्क्राइब करना चलो यार वीडियो श्टाइब तो जैसा कि आप सभी देख पार हूँ मैं अपने लैट्टाप के स्क्रीन पर आ गया हूँ और आप सबसे पहले मैं यही बताने चाहता हूँ कि जैसा मैं करता हूँ वैसा आप इस्टेप बाइस्टेप फॉलो करते हैं रहना वरना कुछ भी मिस कर दोगे और यार भाई आ आज भी वीडियो नहीं दोगी तो यार आएं वेरी वेरी सॉरी कि मैं जब वीडियो सुट करता हूँ तो उसमें मैं 500 वाट का हाई लोजन यूस करता हूँ ठीक है तो वह इन्वाटर पर चलना इंपॉस्बिल हो जाएगा तो लाइट के वेगार तो नहीं सूट करता है इ आप मेरे से तुरन थी वहाँ पर जाके कमेंट करूं मैं उसका रिपलाई भी करूंगा एंड आपके उसके उपर वीडियो भी बना दूगा ठीक है और अगर कोई भी प्लेश्टोर पर या अप्लीकेशन डलवानी बनानी है तो उससे भी आप मुझे रेलेटेट बात कर सक होगे बट यार उसमें क्या पुराबनाईगी कि बहुत ही से लो चलेगा अप्लीकेशन अप्लीकेशन रेंग नहीं करेगी तो इससे मैं कहता हूं मोबाइल में मत करना सिधा अपने पीशी में करना ठीक है तो यहां पर सीधा मैं क्रोम यूज़ करना हूं आप जो भी यू अप्लीकेशन को पहले से ही यहां पर डॉल रखा तो मैं इसे डिलीट कर दूँगा क्योंकि मैं आपको इस्टेप बाइश बताओंगा वन्ना आपको ओगे कि भाई आधे से बता दिया तूने समझाया नहीं सही से ठीक है तो यहां पर जो मैंने अप्लीकेशन दी है मतलब मैंने यह रखा है वहाँ पर मैंने कर दिया किलिक अब ओके कर दूँगा तो यह हो जाएगी सिंपली से अप्लोड मेरे थन केबल पर ठीक है तो यहां पर हो गई यह अप्लोड और उसके बाद इसको कर लेना है क्लिक ठीक है तो इंटरनेट जब बहुत ही फार्च देगा सब्सक्राणद यह बहुत ही जल्दी चलेगा और अगर शिलो है तो स्लोओ ही चलेगा फैक है तो मैरा तो इससे मने स्लोओ ही चलेगा तो मेरा स्लोओ है तो थोड़ा वेट कर लेता है अन्zam 설 बोन भाट दिखा दिए रहा है तो इसा इंटरफेस आपको दिखाए देगा अ रड़ एड़मोप एकाउंट डिसेबल हो चुम्हें अप स्रिफ उसे बचाहे यूट्यूब वाला तो यूटुब पे मैं एड़मोप एकाउंट नहीं बनाऊगा ठीके तो आपको कुछ भी करने आपना आपको एड़मोप एकाउंट खोल लेना है वहां पे अगर अगर है copy और यहां पर सिंपल से आपको आना है और लिखा हुआ है बैनर नमबर वन ठीक है तो यहां पर मेरे पास लिंक ही ले आपको यह और आपको पर लिखा रही है मैं इक्जांपल के तुरु पर यह को दिखा रहा हूं तो आपने addmob account में जाना उसको कर लेना copy copy करने के बाद फिर यहाँ पर आना interstitial की add unit ID paste कर देना एक से लेके 12 तक मैंने दे रखी है तो यहाँ एक से लेके 12 तक copy कर लेना मैं सभी में डालूँगा तो मुझे वीडियो बनाने में बहुत ही मलब बहुत ही लंबी वीडियो हो जाएगी यह ठीक है तो यहाँ आप क्या करना कि एक से लेके and 12 तक सब में आपको डाल देना यहाँ पर यहाँ पर सभी में आपको यहाँ पर अपनी add unit ID paste कर देनी और ध्यान से करना कोई मिश मत करना नहीं तो वहाँ पर आपका add नहीं सो होगा ठीक है तो यहाँ एक से लेके 12 तक आपको add unit ID create कर लेनी है अब उसके बाद आपका number one screen हो गया complete अब आपको चले आना है number two screen पर तो यहाँ पर नमबर two पर के लिप करोगे फिर आपको वही सारे काम करने है बैनर की ID एक से लेके 6 तक डालनी है आपको ठीक है addmob पर आपको simple सीधा सीधा लिखा होगा यहाँ पर बैनर की है यह इंस्टिंसल की ID create करते हो अगर आपको नहीं पता है कि इसको create कैसे करते हैं तो आप YouTube पर simply सा सर्च कर लेना how to addmob ID create तो आप तुरंत ही वो लोग बता खोलेंगे उसके बाद फिर इंटरे स्टीतिश भालेंगे और एक से लेकर 12 तक फिर आई अउनिट कर लेंगे उसके बाद एक से लेकर पां पांच में चले आने हैँ यहाँ पर आफ्योज पांच में प्र बैनर के जगां जगा बैनर नहीं नहीट वह इननर cours यहां पर पेश्ट कर देना और उसके बाद आपको अपनी इंटरिस्टीसियल आइडी एक से लेके छे तक पेश्ट कर देनी है तो आई होग कि आप सभी को यह समझ में आगए और आप से एक चीज़ बता देना हो कि यहां ब्लॉग में जाके आपको कुछ भी नहीं छेड़न करना वरना आपका अप्लिकेशन साही से रन नहीं करेगा तो यहां पर आप कुछ भी मत छेड़ना सिर्फ आपको डिजाइन में छेड़ना है अब आपको हम इसको पताते हैं कि एक से एक्सपोर्ट कैसे करते हैं मतलब आपने सब कुछ डाल के डिडी कर लिए तो भाई इस के बाद उसको स्केन करना पड़ेगा फिर वो डाउनलोड होगी तो इतना जहां मत करो सीधा अपने डेप्टॉप के डेक्स्टॉप में डाउनलोड कर लो तो यहां पर मैं सीधा सिंपली से किलिक कर दे रहा हूं और यह भी कुछ दिर में यह एक्सपोर्ट हो जाएगा त दूसरों के मुबाइल में सबसे ज्यादा किलिक मारते रहना और दूसरी बात यार यह अप्लीकेशन मत बताओ आम मुझे कमेंट करना तो मैं कोई ऐसी अप्लीकेशन बना दूगा बना दूगा जिससे आप प्ले स्टॉर पे भी डाल देना ठीक है और उसमें क्या होगा ल प्लेश्टोर पर पॉब्लिश कर देता है ठीक है तो आप मेरे से कॉंटेट करने ना मैं डलवा दूँगा अगर आपने नहीं बना है तो मैं यही सजेस्स करता हूं कि आपको ऐसी अप्लिकेशन बनाओ जैसे कि मैं सिंपल सी बात बता रहा हूं MX Player को देख लो MX Player डाउनलोड करते हैं मुस्से यूज़ करते हैं तो उसमें Add आते हैं ठीक है और उससे क्या होता है लोगों का फायदा होता है मनलब Music सुनते हैं लोग वीडियो देखते हैं उसमें लोगों का भी फायदा होता है और आपकी भी अर्णिंग होती है तो कोई ऐस पूरिश टाइम वेट करना पड़के टाइम लगता है तो या पर सिंपल साइ एक पॉर्ट हो रहा है यह दो हुआ है या इन दिशाल पर एक ऐंखा जो करना तो यहां पर यहां पर इंटार पॉकल्पार जो यहतं से अदक्र तो यहां पर यह भी हो गया डाउनलोड तो चलो यार बाकी के सामने बात करते हैं आमने शामर तो जो भी यह बाई लिंक डिस्क्रिप्शन में जाओ डाउनलोड कर लो और एक्सपोर्ट कर लो और अर्निंग करो अपनी तो बस चोटी से इंफोर्मेशन आपकी आप सभी को पसंद आया होगा तो अगर आपका वीडियो जरा सभी पसंद आया तो प्लीज लाइक करना और दोस्तों के शार शेय करो तो मिलते हैं नेक्श वीडियो में तब तक के लिए बाय एंट सानरा आयाम स्रेंग आउट